आप सभी का स्वागत हैं आए देखते आज की खास खबर अतिम संस्कार की तैयारी के वगनी से जाकर आई चार साल की बेटी लोगों ने उसे गोद में उठाया लेकिन वो पोज गे पापा के पास उसने जो बताया उसे सुन सभी थे शौक या घटना दिली नोईडा फेस टू में रहने वाले एक इलेक्रिशन की दो दिन पहले संदिक्त हालत में मोध हो चुकी थी युवकर शब चुनी के सहारे लड़की मिला था घर के लोगों में इसमें आत्मत्या समझ कर बिना पुलिस को सुचना दिये दाहा संसकार करने की तैयारी चुड़ गए थे उसी दोरा रुतर के चार साल की बच्ची नेंसे जाक कर वहां पोची लोगोंने दिलासा देने कीले उसे गोद में उठा लिया था लेकिन वो उतर कर पापा के पास अर्थी के पास पोची रोतेवे बात करना चाहां इसके बाद उसने जो कुछ कहा उसे सुन परिवार शौक में रह गये लोग जिसे आत्मत्या मान रहे थे तो वह मडर का मामला मासुं ने बताया दो अंकर आये थे उन लोगोंने पापा को मार डाला बची ने जम पूरी बात बताई तो भूत्त का दाह संस्कार करने से पहरे परिवार वालोंने पुलिस को सुचना दी शिकाय दर्श कराने के बाद सोमवाल शाम पोस्माटम किया गया इसी बीच बच्ची की माने अपने घर वाले पर ही होरर किलिंग की आशंका जताएं पोस्माटम रिपोर्ट में गला दबा कर मानने की पुष्टी हुई थी मिरी जानकारी के अनुसार लव मैरेज को लेकर माई के वाले ने किया था फिरोज फिलाल पुलिस इस मामले की जाच में जुटी है तो खबरों में आज के लिए इतना है MNS News Live की खबर देखने के लिए MNS Hindi आप आजी प्रेसों से डाउन्रूट करे और हमारी चानल को लाइक, सब्सक्रेब, शेर करना ना भूले तब तब की लिए धन्यवाद